नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में। आज हम डिस्कस करेंगे गुप्त उत्तर काल, जिसे वर्धन वंश भी कहा जाता है, जिसका शासनकाल रहा है छह ईस्वी तक। तो देखते ही क्वेश्चन नंबर वन, थानेश्वर में वर्धन वंश, जिसे पुष्यभूति वंश भी कहा जाता है, की स्थापना किसने की? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, पुष्यभूति वर्धन ने। सूची वन को सूची टू के साथ सुमेलित कीजिए। इसका आंसर ऑप्शन ए सही है। वर्धन, वर्धन की राजधानी है थानेश्वर, मौखरी की कन्नौज, वाकाटक की पुरिका, मैत्र की बलबी। आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, सुमेलित कीजिए। इसका आंसर जो है ऑप्शन बी सही है। वर्धन, वर्धन वंश के संस्थापक है पुष्यभूति, मौखरी के ईशान वर्मा, वाकाटक के विंध्य शक्ति और मैत्रक के थे भट्टारक। आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ, कदम्ब राज्य की स्थापना मयूर शर्मन ने की थी। उसने अपनी राजधानी बनाई वैजयंती या विशाल वनवासी को। निम्नलिखित में वह अंतिम बौद्ध राजा कौन था जो संस्कृत का महान विद्वान और लेखक था? हर्षवर्धन। हर्षचरित किसके द्वारा लिखी गई है? बाण भट्ट। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवंथ, हर्षवर्धन के समय में कौन सा चीनी तीर्थयात्री भारत आया था? ह्वेनसांग। चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय को किसने पराजित किया? नरसिंह वर्मन प्रथम ने। किस व्यक्ति को द्वितीय अशोक कहा जाता है? हर्षवर्धन को। बाणभट्ट किस सम्राट के राजदरबारी कवि थे? हर्षवर्धन के। हर्ष एवं पुलकेशिन द्वितीय के मध्य हुए संघर्ष की जानकारी कहाँ से मिलती है? ऐहोल अभिलेख से। प्रतापशील हुण हरिण केसरी महाराज धीराज नामक उपलब्धि निम्न में से किसकी थी? प्रभाकर वर्धन की। सम्राट हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहाँ स्थानांतरित की थी? कन्नौज। सकलोत्तरपथनाथ किसे कहा गया है? हर्षवर्धन को। ह्वेनसांग ने किसे शीलादित्य कहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी हर्षवर्धन को। गुप्त वंश की ह्रास के पश्चात उत्तर भारत में बड़े भाग का पुनर्गठन किसने किया? हर्षवर्धन। बंगाल का कौन सा शासक हर्ष का समकालीन था? शशांक। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने किस नदी के किनारे हर्षवर्धन को परास्त किया था? नर्मदा के। हर्ष के शासनकाल में उत्तर भारत का सबसे महत्वपूर्ण शहर कौन सा था? कन्नौज। हर्ष की जीवनी किसने लिखी? Banabhatta. Question number twenty one, Harshvardhan अपनी धार्मिक सभा कहाँ किया करता था? प्रयाग। वर्धन वंश की राजधानी थानेश्वर किस प्रदेश में स्थित है? हरियाणा। हर्षवर्धन की बहन राजश्री का विवाह किसके साथ हुआ था? मौखरी नरेश गृहवर्मा से। हर्षवर्धन की अग्रज राज्यवर्धन द्वितीय की हत्या किसने की थी? गौड़ नरेश शशांक ने। Question number twenty five, Harshvardhan ने छह सौ छह ईस्वी में हर्ष संवत की स्थापना किस उपलक्ष्य में की थी?
अपने राज्यारोहण के उपलक्ष्य में कौन वर्धन वंश की राजधानी थानेश्वर से कन्नौज ले गया था? हर्षवर्धन। कन्नौज किस प्रदेश में स्थित है? उत्तर प्रदेश में। Question number twenty eight Hiuen Tsang की भारत में यात्रा के समय सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध नगर था मथुरा। कवि बाणभट्ट निवासी था थानेश्वर का। नागानंद की रचनाकार कौन था? Harshvardhan. Question number thirty one सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन किया था, कन्नौज व प्रयाग का। नागानंद, रत्नावली एवं प्रियदर्शिका नाटकों के नाटककार थे हर्षवर्धन। गुजरों को किस शासक ने पराजित किया? हर्षवर्धन ने। आज भी भारत में ह्वेनसांग को याद करने का मुख्य कारण था सीयू की रचना। अब देखते हैं question number thirty five. Thirty five Harshvardhan की विजय जीवन में एकमात्र पराजय देने वाला पुलकेशिन द्वितीय कहाँ का शासक था? वातापी या बादामी का। हर्षवर्धन ने अपनी पुत्री का विवाह बलबी नरेश से किया, जो कि उसकी एक बड़ी कूटनीतिक उपलब्धि थी। वलभी नरेश का नाम था ध्रुवसेन द्वितीय। छह सौ इकतालीस ईस्वी में किसने चीन के राजा ताई तसुंग के पास एक राजदूत भेजा? Harshvardhan. Question number thirty eight Harshvardhan के भारतीय मिशन के जवाब में चीनी सम्राट ताई तसुंग ने तीन चीनी मिशन हर्षवर्धन के दरबार में भेजे, जिसमें से एक मिशन हर्षवर्धन के मरणोपरांत पहुँचा। अंतिम मिशन में शामिल उस चीनी राजदूत का क्या नाम है जिसने हर्ष की मृत्यु के तुरंत बाद जो घटना घटनाक्रम घटित हुआ उसका विस्तार वर्णन में किया? वान हवेनतसो। किस चीनी यात्री का वर्तमान शाक्य मुनि या यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है? ह्वेनसांग को। ह्वेनसांग भारत में लगभग कितनी साल तक रहा? चौदह साल तक। ह्वेनसांग के सम्मानार्थ एवं महायान धर्म के प्रचारार्थ हर्षवर्धन ने कहा महासभा का आयोजन छह सौ तैतालीस ईस्वी में कराया? कन्नौज। कुंभ मेले का प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? हर्षवर्धन। नर्मदा नदी पर सम्राट हर्ष की दक्षिणवर्ती अग्रगमन को रोका पुलकेशिन द्वितीय ने। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर निम्नलिखित में से किसने नालंदा विश्वविद्यालय को सौ ग्रामों की आय दान स्वरूप दिए थे? हर्षवर्धन ने। सूची वन को सूची टू के साथ सुमेलित कीजिए। इसका आंसर ऑप्शन ए सही है। हर्ष रचित या कादम्बरी लिखी है बाणभट्ट ने। नीति शतक, श्रृंगार शतक, भक्ति शतक लिखी है भर्तृहरि ने। सूर्य शतक मयूर ने। प्रियदर्शिका, रत्नावली, नागानंद लिखी है हर्षवर्धन ने। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स निम्नलिखित में से कौन हर्षवर्धन के दरबार से संबंधित नहीं था? कालिदास। सूची वन को सूची टू के साथ सुमेलित कीजिए। हर्षवर्धन ने किसी नवीन शासन प्रणाली को जन्म नहीं दिया। हर्षवर्धन ने गुप्त शासन प्रणाली को कुछ संशोधनों के साथ अपनाया। तो इसका आंसर ऑप्शन ए सही है। ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट कौन सही सुमेलित है? इसका आंसर ऑप्शन डी सही है। उपयुक्त सभी। अवंती, हर्षवर्धन का प्रधानमंत्री, सिंहनाद महासेनापति, कुंतल सेनापति या अश्व सेना।
अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, किसका कथन है भारत के लोग गर्म मिजाज के हैं, उन्हें जल्दी गुस्सा आता है परंतु ईमानदार होते हैं, भारतीय स्वच्छता प्रेमी हैं। ह्वेनसांग। अग्रहार का अर्थ था ब्राह्मणों को दिए जाने वाला कर मुक्त भूमि अनुदान। घंटी यंत्र, तुला यंत्र का प्रयोग होता था खेत की सिंचाई के लिए। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, दक्षिण भारत के संदर्भ में एरीपति का अर्थ था, तो इसका सही आंसर है जलाशय की भूमि। हर्ष के काल में भू राजस्व की सीमा थी एक बटा छह से एक बटा दस। मौखरी शासकों की राजधानी थी कन्नौज। सियुकी नामक यात्रा विवरण जो है निम्नलिखित में से किससे जुड़ा है? तो वो जुड़ा है ह्वेनसांग से।